हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Medical Dost और हमारे इस Medical Dost channel में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, नए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं उस वीडियो के बारे में सब कुछ। तो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर कर दें और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम एक बहुत ही बेहतरीन पेट दर्द की दवा के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे। दोस्तों, वो दवा है Mefkind Spas, जो कि कुछ इस तरह के स्ट्रिप लुक में देखने को मिलता है। टेन टेबलेट की एक स्ट्रिप होती है, जिसकी प्राइस की बात करें तो ये सिर्फ आपको 40 से 45 रुपये में ईज़िली आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर या आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। दोस्तों, Mefkind Spas tablet की कंपोजिशन की बात करें तो इसमें ईच अनकोटेड टैबलेट कंटेंट्स देखने को मिलता है। मेफेनेमिक एसिड इसमें 250 एम जी, डाइसाइक्लोमिन हाइड्रोक्लोराइड इसमें 10 एम जी देखने को मिलता है और ये एक लाइफ स्टार कंपनी का प्रोडक्ट है। लाइफ स्टार एक मैनकाइंड फार्मा का डिवीज़न है। तो चलिए दोस्तों, Mefkind Spas tablet के ढेर सारे फ़ायदे पे नज़र डालते हैं। दोस्तों, ये एक एंटी स्पास्मोडिक ड्रग है। अगर अगर किसी को पेट में अचानक किसी भी वजह से दर्द होने लगे तो उन कंडीशन में आप इस Mefkind Spas tablet का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही महिलाओं में जब पीरियड आता है तो पीरियड के दौरान उनके पेड़ों में काफ़ी तेज़ दर्द होता है, तो उन कंडीशन में भी इस टैबलेट को हम दे सकते हैं। साथ ही दोस्तों, अगर किसी को खूनी पेचिस की शिकायत हो या सफ़ेद पेचिस की शिकायत हो या डायरिया की कंडीशन में उसके पेट में बहुत ज़्यादा मरोड़ होता हो, ऐंठन होता हो, तो उन कंडीशन में भी इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों, अगर किसी को किडनी स्टोन की शिकायत है, यानी कि <clears throat> पथरी है किडनी में, गुर्दे में अगर पथरी है तो उन कंडीशन में भी इस टेबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, ये किसी तरह के भयंकर से भयंकर दर्द को छू मंतर कर देता है, क्योंकि दोस्तों इसमें जो है मेफेनेमिक एसिड डाला गया है, जो कि एक बहुत ही अच्छी पेन किलर दवा है और डाइसाइक्लोमिन एक एंटीस्पास्मोडिक ड्रग है। दोनों जब दवा मिल जाती हैं, दोनों साल्ट मिल जाता है तो एक ज़बरदस्त काम करता है। किसी तरह के भयंकर दर्द को ये कुछ मिनटों में ठीक कर देता है। साथ ही दोस्तों, अगर पेट में किसी तरह के इन्फेक्शन हो जाता है या आंतों में सूजन होती है, आंतों में इन्फेक्शन हो जाता है या हमारे आमाशय के भाग में सूजन या इन्फेक्शन की शिकायत होती है तो उन कंडीशन में भी इस एंटीस्पास्मोडिक ड्रग का इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ तक कि दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान इस टेबलेट को दे सकते हैं, लेकिन उतना सेफ नहीं होता प्रेगनेंसी में। प्रेगनेंसी में अगर पेट में दर्द होता है तो एनाफोर्टाइन टेबलेट आता है, उसे दिया जाता है। लेकिन अगर प्रेगनेंसी सात महीने, आठ महीने हो गई है और उन कंडीशन में दर्द होता है तो इस टैबलेट को हम दे सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होती। अर्ली प्रेगनेंसी में इस इस टैबलेट को नहीं दिया जाता क्योंकि इसमें डाइसाइक्लोमिन डाला गया है। तो दोस्तों, ये इसके कुछ फ़ायदे के बारे में, यानी कि ये पेट में किसी तरह के दर्द को छू मंतर करने में काफ़ी मदद करता है। तो दोस्तों, चलिए अब जान लेते हैं इसके डोज़ के बारे में। दोस्तों, इसकी एडल्ट डोज़ जो है एक एक टेबलेट सुबह शाम भी आप ले सकते हैं। ज़्यादा समस्या पड़ने पे आप इस टेबलेट को दिन भर में तीन बार भी ले सकते हैं, या इस दवा को लेने से पहले आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। तो ये थे इसके फ़ायदे और डोज़ के बारे में। अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों, वैसे तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा जाता, लेकिन इसमें डाले गए साल्ट से अगर आपको एलर्जी होता है पहले से, तो अगर आप इस टैबलेट को लेते हैं तो आपको ईचिंग की समस्या हो सकती है, स्किन रेड हो सकती है, स्किन पे ददोरे पड़ सकते हैं। साथ ही दोस्तों, बहुत से लोगों को इसके इस्तेमाल करने से चक्कर आना, मतली आना, धुंधली दृष्टि होना, सुस्ती लगना, इस तरह के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो कि सभी को नहीं होता। तो ये था दोस्तों Mefkind Spas Tablet के बारे में सब कुछ। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। आपके मन में कोई डाउट रह गया हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके कमेंट का ज़रूर रिप्लाई देंगे।